जो ऑडियंस का रिएक्शन होता है ना, वो आर्टिस्ट का रिफ्लेक्शन होता है। तो अगर आप नर्वस हो, आपने वो चीज़ नोटिफाई नोटिस कर दी कि भाई मेरा जोक नहीं चला, तो जनता को पता चल जाएगा, उनकी एनर्जी भी डाउन हो जाएगी। जनता आपका बुरा नहीं चाहती, लेकिन आपने वैसा रिएक्ट करा, उसकी वजह से उनको लगा अच्छा यहाँ कुछ हुआ है। इंस्टेड आप फ्लो फ्लो में सीधे निकल जाओ। आप आपका जोक नहीं चला, जनता को पता ही मत चलने दो कि यहाँ मैं एक्सपेक्ट कर रहा था आपकी हंसी।
हेलो दोस्तों, मैं Dr. Yogendra Singh rathore और आप लोगों के लिए लाया हूँ इनर वेलनेस ट्राइब का अगला एपिसोड। आज हमारे बीच में शानदार बंदा मौजूद है। He is haseeb khan, first comedian on our show. इन्हें आपने बहुत सारे चैनल्स पे देखा होगा। So let's have a talk with him. So Haseeb, ये जर्नी कब शुरू हुई? शॉर्ट में अगर आप बता सकें कि कब आपको लगा कि यही पैशन है और फुल टाइम इसी में आ जाना है।
2018 में किया था स्टार्ट मैंने। तो ओपन माइक करके एक चीज़ होती है, एक छोटा सा इवेंट होता है, उसमें कहा जाता है कि लोग जज नहीं करते आपको फर्स्ट टाइम अगर आप जोक्स करते हो तो ऑब्वियसली बात है कि वो बहुत से जोक्स अच्छे नहीं होते हैं। तो वो उस तरह का इवेंट होता है, पीपल आर लाइक सभी सीख रहे हैं, तो जजमेंट नहीं होता है कोई। तो 18 में स्टार्ट किया था और काफ़ी सोचा था कि भाई क्या करना है एक्चुअली। फिर पुरानी लाइफ में भी गए स्कूल टाइम में कि मज़ा किस चीज़ में आता था, तो वो पक-, समझ में आया कि यार 3-4 बार ओकेजन पे हमको माइक पकड़ने मिला स्टेज पे, तो वो फीलिंग अच्छा था। अब हमने क्या क्या करना है इसके साथ, सिंगिंग तो कर नहीं सकते है जो भी है। फिर एक और फीलिंग आई कि भाई कोई हंसता है तो अच्छा लगता है हमारी बात पे, तो वो कंबाइन करके हमने क्या standup comedy ट्राई करते हैं 2018 में।
तो 18 से पहले भी क्या ये इनर, इनर कॉन्वर्सेशन चलती थी कि मुझे इसमें आना चाहिए नहीं आना चाहिए? बिकॉज एक स्ट्रीमलाइन करियर नहीं है, इतना पॉपुलर करियर उस टाइम पे नहीं होता था, तो क्या मन में कोई डाउट रहता था कि करना चाहिए नहीं करना चाहिए या फिर?
नहीं, डाउट तो नहीं रहा, मैंने जितनी भी चीज़ें करी फुल पैशन से करी, और फिर एक टाइम पे लगा कि बिल्कुल ही फालतू चीज़ थी वो और छोड़ दी। मतलब ऐसे पास्ट में काफ़ी चीज़ें करी हैं, बट जब करी हैं तो फुल पैशन से करी कि इसमें तो अपन पता नहीं क्या ही कर देंगे, लेकिन एक टाइम पे लगा कि नहीं कर पाएंगे।
ओके ओके।
तो जैसे डांसिंग का भी सीखा था, तो डांस में ऐसा लगता था अब तो डीआईडी में जाना ही है अपने को, है ना।
<laughs>
हाँ बिल्कुल फुल पैशन आ गया था कि जब घर पे गए तो मम्मी से कह दिया ये वाला कमरा है इसमें पूरे में कांच लगेंगे, है ना, तो ये कर दिया, लेकिन फुल दूसरे महीने में छोड़ दिया वो। तो सिंगिंग स्टार्ट करी तो फिर वही लगा कि यार इंडियन आइडल में जाना है। तो मतलब पैशन इतना रहा कि मतलब जो भी चीज़ करी कि पता नहीं क्या करना है। फिर 2 महीने बाद उतना ही ड्रॉप हो गया।
इंजीनियरिंग मैंने छोड़ी थी इस चीज़ के लिए कि मैंने कहा यार मेरे को ना स्टार्टअप करना है।
अच्छा।
हाँ तो मैं कॉलेज ना जाके वो वेब डिज़ाइनिंग वो सब सीखता था। वो सीखा और फुल पैशन के भाई इसके मतलब अब तो स्टार्टअप आएगा, आइडियाज़ भी सोच ली, सब कर लिया। उस पर मैंने तीन साल वेस्ट करे।
अच्छा।
हाँ फिर मेरे को रियलाइज़ हुआ, फिर मैंने सब कुछ छोड़ के एक दुकान खोल ली। <laughs> मतलब वहाँ पे बैठा रहता था मैं, मेरे को दुकान ही सब कुछ लग रही थी। फिर काफ़ी टाइम बाद ऐसा लगा इनके यार मज़ा नहीं आ रहा। तब फिर थोड़ा एक आध हफ्ते का गैप लेके फिर सोचा क्या करते हैं। फिर standup comedy ट्राई करी, तो अब standup comedy ट्राई करी तो उसमें भी वही चीज़ आ गई कि भाई इसमें पता नहीं क्या कर देंगे अपन, बस यहाँ चल गई वो चीज़। <laughs> तो मतलब कोई भी चीज़ हल्के मन से नहीं करी है, बाद में भले रहा।
पैशन पूरा रखा है, सोच पूरी बड़ी रखी है कि उसको।
हाँ एक यूट्यूब चैनल भी स्टार्ट किया था मैंने जिसमें इंग्लिश पढ़ाता था मैं। अब मुझे खुद नहीं आती है, मतलब मैं सिखा रहा हूँ उसमें <laughs> जो जितना आता था मैं सिखा रहा हूँ।
अच्छा, ये कब की बात है?
ये 2017 में स्टार्ट किया था मैंने।
इंग्लिश सिखाना?
हाँ मैं बढ़िया सा एक बोर्ड लेके आया था आठ बाई चार का, और प्रॉपर हमने सेटअप करा, मेरे दोस्त को भी लगाया उस काम पे, पूरा स्टूडियो जैसा बनाया और हमने एक साल तक वो किया प्रॉपर।
अच्छा।
हाँ फिर एक वीडियो थोड़ा बहुत चला था मेरा, उस पर लोगों के कमेंट आए, फिर मेरे को समझ में आ गया कि इनके जवाब मैं नहीं दे पाऊँगा, प्रॉपर इंग्लिश पूछ रहे थे वो लोग। <laughs> तो फिर मैंने सोचा नहीं यार ऐसे नुकसान नहीं करना चाहिए किसी का। हाँ तो फिर कॉमेडी में आ गए, तो फिर वो चीज़ वहाँ छोड़ी। और ये चीज़ अच्छी बात है, मतलब ये चल गई। इसमें भी फुल पैशन था कि कुछ कर ही लेंगे, डाउट तो नहीं आया।
तो ये 2018 में पहली बार आप First performance देने कब गए थे?
नौ जून 2018।
वो जो ओपन माइक वाला था, वहाँ कैसा रिस्पॉन्स आया?
हाँ अपने
First response was?
रिस्पॉन्स तो ऐसा आया था कि शुरू में दो मिनट तक कोई हंसा ही नहीं, और मैं अपने दोस्त को लेके गया था वीडियो रिकॉर्ड कराने के लिए, वो डी एस एल आर लेके खड़ा हुआ वहाँ पे, तो दो मिनट तक कोई नहीं हंसा, फिर लाइट चली गई, फिर हंसे लोग। तो, तो फिर लाइट आई तो तीन मिनट का ही टाइम था, तो उनने कह दिया हो गया मतलब। फिर मेरा आखिरी में जाते जाते मैंने कहा नहीं मैं करूँगा, तो मैंने दो मिनट एक्स्ट्रा ओवर टाइम ही करा मैंने। लास्ट में एक जोक पे हल्का सा हंसे तो लोग, और बस मैं नीचे आ गया और मैंने सोच लिया मैंने चलो हो गया अब नहीं करेंगे अपन। फिर एक लड़का मिला, कहना नहीं नहीं ये करना पड़ता है और करना रहता है। मैंने कहा अच्छा ऐसा होता है क्या?
अच्छा।
फिर उसने बताया कि यहाँ भी हो रहा है वहाँ भी हो रहा है। फिर दो तीन जगह और गए, फिर एक जगह और गए थे, वहाँ पे तो डेढ़ सौ लोग मिल गए, पता नहीं कहाँ कहाँ के चीफ गेस्ट आए हुए थे वहाँ पे, बड़े बड़े लोग। अब मैं फुल कॉन्फिडेंस में था ना, मैं तो भाई कि मैं तो पता नहीं क्या ही कर दूंगा। दस मिनट परफॉर्म करा मैंने वहाँ पे, एक मुस्कुराहट तक नहीं आई किसी।
अच्छा।
हाँ मैं कज़न को लेके गया था, मैंने कहा पूरा वीडियो रिकॉर्ड करना है, देखेंगे बाद में, फिर आते से डिलीट करवाया मैंने।
<laughs>
मतलब ये हालत हो गई थी कि भाई मेरे को लेके चल तू यहाँ से, मतलब मेरे से जाने की, मेरे को बस बाइक पे बिठा और ढो ले मेरे को आज तू। फिर वो घर लेके गया, फिर मैंने छोड़ दी थी कॉमेडी एक महीने के लिए। मैंने कहा नहीं मुझसे नहीं हो रही है। बाइक चलाते चलाते एकदम से ध्यान आया कि नहीं यार शायद हम मेहनत नहीं कर रहे हैं, हमने तो ज़्यादा ही ओवर कॉन्फिडेंस में चले गए थे कि भाई ज़्यादा ही ओवर कॉन्फिडेंस हो गया था कि हम तो अच्छा ही करेंगे।
फिर मैं सोचा यार जोक लिखते तो हैं, एक बार देखें तो, थोड़ी सी मेहनत करके तो देखें। तीन जोक लिखे मैंने, एक ओपन माइक किया, वो तीनों जोक बढ़िया चल गए।
अच्छा।
हाँ, तो वो क्या हुआ कि पहली बार ऐसा हुआ कि जोक चल गया, मैं परफॉर्म करके वापस आया, फिर जो ऑडियंस बैठी थी उसमें से आके लोगों ने बोला कि भाई तेरा ये जोक बढ़िया था, ये तीन चार लोग आ गए ना, उसके बाद नहीं छोड़ा मैंने। वो फीलिंग चाहिए अब बार बार कि लोग आने चाहिए मेरे पास।
उसके बाद में एडिक्टिव है वो फीलिंग।
हाँ हाँ, वो बहुत सही है। फिर वो फिर नहीं रुका मामला, मतलब फिर डाउट ही नहीं आया कहीं पे कि रुकना है। बस ये पता था एक वक्त आएगा फेमस हो जाएंगे, वो कब आएगा वो नहीं सोचा, काम करना है बस।
क्या ये इसमें कुछ नेचुरल नहीं होता? Is it a learnable skill?
सीखा जा सकता है, स्ट्रक्चर होता है जोक्स का, काफ़ी कुछ सीख सकते हो आप, बहुत कुछ नेचुरल आता है। मतलब आपको जैसे मैंने स्टार्ट करा था तो मैंने जो जोक्स अपने हिसाब से लिखे वो मुझे ही नहीं पता कितने स्ट्रक्चर में फिट होते थे। जब मैंने स्ट्रक्चर के हिसाब से लिखने की कोशिश करी तो वो बना नहीं। कुछ लोग सीख भी सकते हैं, बट मैंने ज़्यादातर ये देखा है कि जो लोग खुले मन से करते हैं ना पार्ट टाइम इसको, वो ज़्यादा अच्छे से कर पाते हैं। जो बहुत ज़्यादा सीरियस होके करते हैं ना कि कॉमेडी करनी, क्योंकि पढ़ाई नहीं है ना ये, इसमें सीरियसनेस नहीं चाहिए।
अच्छा।
इसमें जितने खुले मन से आप कर सकते हो, आपको लगेगा कि मैं एकदम वो जीनियस जोक लिख दूँ, उस पर नहीं हंसेंगे लोग, <laughs> क्योंकि लोगों को हंसी स्टूपिड बातों पे आती है।
राइट।
हो सकता है जोक आपके बगल में हो और आप पता नहीं कहाँ पहाड़ों पर ढूंढने जा रहा हो। तो बहुत ईजी रहता है अगर आप खुले मन से सोचो तो। मेरा जोक था एक मकसद नहीं भूलना करके जो चला था यूट्यूब पे, हाँ वो जो काफ़ी चला था, तो मेरे से मेरे जो फेलो कॉमेडियंस थे पूछ रहे हैं कि भाई कैसे लिखा था तुमने, मतलब लिटरली ये तो वायरल हो गया ना।
वो ट्रेन में कोई मिल गया था तो
तो मैं उनको सच्चाई बता नहीं सकता। गर्मियाँ थी, गर्मियों के टाइम पे मेरे को गर्मी लग रही तो आदमी के घर में कैसी सो रहा होता था, मैं फर्श पे पड़ा हुआ था ठंडे में। अब मैं पड़ा हुआ हूँ दोपहर के ढाई बजे, मेरे को एकदम से ख्याल आया, मैंने कहा यार ये करके देखते हैं अपन, ये वाला जोक है, इसमें ये एलिमेंट डालते हैं। और मैं सोया दस मिनट, फिर मेरे को दिमाग में आया, मैंने उठ के उसको लिख लिया, शाम को परफॉर्म करा, चल गए, बस इतनी सी मेहनत थी उसमें। और लोगों को लग रहा पता नहीं क्या कर दिया। और मैंने देखा जितनी भी मेहनत करके मैंने जोक लिखे हैं तो वो मेरी मेहनत जनता तक नहीं पहुंच पाई।
तो शायद वो जो उसमें स्पॉन्टेनिटी होती है शायद वो लूज़ हो जाती है।
बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हाँ, मतलब लोगों को बेवकूफ़ी पे बहुत हंसी आती है, समझदारी पे नहीं आती।
अगर जो स्ट्रक्चर की आप बात कर रहे हैं तो किताबें भी होती होंगी, कुछ स्ट्रक्चर्स भी होते होंगे, तो क्या उनका पढ़ना, एक तो आप में नेचुरल टैलेंट तो होना ही चाहिए, तभी तो आप आइडेंटिफाई कर पाओगे कि यस मुझे इस डायरेक्शन में जाना है। तो क्या पढ़ाई करने से उसमें मदद मिलती है, कुछ एक्स्ट्रा बेनिफिट्स आते हैं?
पेशेंस आते हैं आपको सबसे ज़्यादा, आपको सीखने के लिए बहुत ज़्यादा पेशेंस चाहिए होता है। क्या है कि कुछ लोग कॉमेडियंस, ये तो इतनी एडिक्टिव फीलिंग है ना कि उसने एक जगह परफॉर्म करा, हो सकता है अगले महीने उसको बहुत अच्छा परफॉर्मेंस चला जाए चार मिनट, तो अब उसको लगता है अब मेरा तो शो होना चाहिए पूरा, मतलब उसके अंदर वो कॉन्फिडेंस आ जाता है, बहुत एडिक्टिव है। क्योंकि वो बंदा जो एक महीने में हंसा रहा है, हंसी तो सेम ही है ना, जो बड़ा कॉमेडियन हंसा रहा है उसको भी सेम फीलिंग आ रही है, इसको भी सेम फीलिंग आ रही है। अब इसको लग रहा है मैं बड़े प्लेटफॉर्म पे जाऊँ, बल्कि ये रेडी नहीं है अभी, लेकिन बहुत सी गलतियाँ करने वाला है ये। तो अगर वो पेशेंस नहीं है ना उसके पास, तो वो बहुत जल्दी से ऐसे जैसे कोका कोला की बोतल उठती है ना, कोई भी कोल्ड ड्रिंक की बोतल ऊपर गई वैसे ही नीचे भी आ जाती है तुरंत।
राइट।
तो फटाफट जल्दी के चक्कर में फिर एक टाइम को उनका इंटरेस्ट ही खत्म हो जाता है, उनको लगता है यार नहीं हो रहा। वो छः महीने में ही सारे हाथ पाँव मार के वापस आ जाते हैं।
राइट।
बल्कि धीरे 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 पेशेंस आते हैं कि जब आपको ऐसा लगता है कि यार मेरा ये जोक यहाँ यहाँ चला लेकिन यहाँ नहीं चला, इसका रीज़न क्या है, तो वो आपको किताब में मिलेगा कि देर आर चांसेस कि आपने उस तरह से परफॉर्म नहीं करा।
अच्छा।
जैसे कि पहली बार कोई जोक होता है, मैंने आपको कोई जोक बोला, अभी भी कोई बातें हुई अपनी कि भाई उस पर हंसी आई, तो वो नेचुरल आ गई, मैं भी भूल गया मैंने क्या बोला था।
हाँ।
लेकिन अब मैं इसको देख के दोबारा जब बोलूँगा ना कि यार ये ये बातें बोलनी, तो अब मैं सिर्फ बातें बोलूँगा, इमोशन नहीं होगा उस बातों के अंदर। मुझे सिर्फ ये लगेगा ये ही बोलो, ये बोलो, ये बोलो, उसके बाद हंसी आती है। इमोशन हटा दूंगा मैं, हंसी नहीं आएगी।
यस। तो इसमें आपकी जो अपार्ट फ्रॉम द कंटेंट, आपका जो बॉडी लैंग्वेज, डिलीवरी, ये सब चीज़ें जो होती हैं वो कितना इम्पैक्ट क्रिएट करती हैं?
काफ़ी ज़्यादा रहता है। मतलब आ, सबसे पहले तो जोक्स, मतलब जितना आदमी नर्वस होकर परफॉर्म कर रहा है, कई बार ना वो उल्टा अच्छा परफॉर्मेंस दे देता है। कुछ कुछ चीज़ें आप धीरे धीरे सीखते हो जो शुरू में नहीं कर पाते थे आप, कि मैं इसमें ऐसा एक्सप्रेशन दे दूं या मैं इस जोक में इधर देख लूँ, तो वो थोड़ी एक्स्ट्रा स्किल्स हैं, हेल्प बहुत करती हैं, बट नेसेसरी नहीं है। कुछ लोग ऐसे हैं कि खड़े खड़े जोक सुना रहे हैं, सिर्फ माइक के सामने से इधर से इधर नहीं हिलते वो।
अच्छा।
अपना अपना जॉनरा है, किसको क्या करना है, इट्स नॉट लाइक कि सबको सभी कुछ करना है।
जब कोई शो अच्छा चलता है और जब कोई शो कई बार ऐसा होता होगा कि अच्छा नहीं चलता है, तो सक्सेस तो फिर भी हैंडल हो जाती है। तो जब ऐसा समय आता है कि जब कोई शो नहीं चला या कोई जोक लैंड नहीं किया, तो उसके बाद उस चीज़ को कैसे प्रोसेस करते हो? क्या कोई सैडनेस आती है, कुछ डिप जोन आता है?
तो बुरा तो लगता ही है कि यार भाई हमने जोक करा और नहीं हंसी आई, मतलब वो तुरंत दिख जाता चेहरे पे। शुरू शुरू में हम यही करते थे, जैसे ही वो जोक नहीं चला हम हो जाते डाउन एकदम। अब उसके बाद जो अच्छे जोक है उस पर भी वो लो एनर्जी से परफॉर्म कर रहे हैं, तो पता चला उनके चलने के चांसेस था वो भी नहीं चले, क्योंकि हम यहाँ डाउन होगा। फिर धीरे धीरे सीखा नहीं यार ये जोक नहीं चला तो क्या हुआ, हम अगले को सेम एनर्जी से करेंगे। तो कई बार होता है तीन में से बीच वाला नहीं चला, बाकी के दो चल गए। तो एक चीज़ और समझ में आई, कई बार हम लोग ये कहते हैं कि जो ऑडियंस का रिएक्शन होता है ना वो आर्टिस्ट का रिफ्लेक्शन होता है। तो अगर आप नर्वस हो, आपने वो चीज़ नोटिफाई नोटिस कर दी कि भाई मेरा जोक नहीं चला, तो जनता को पता चल जाएगा, उनकी एनर्जी भी डाउन हो जाएगी। जनता आपका बुरा नहीं चाहती, लेकिन आपने वैसा रिएक्ट करा, उसकी वजह से उनको लगा अच्छा यहाँ कुछ हुआ है। इंस्टेड आप फ्लो फ्लो में सीधे निकल जाओ, आप आपका जोक नहीं चला, जनता को पता ही मत चलने दो कि यहाँ मैं एक्सपेक्ट कर रहा था आपकी हंसी।
तो वो चेहरे पे वरना दिख जाता है बहुत से।
हाँ, आप आगे निकल जाओ, अगले जोक पर हंसा लेना।
I think मैच्योरिटी यही है कि आप उसको अपने फेस पे, जो आप अंदर महसूस किए वो फेस पे ना आने दें।
हाँ, शुरू में हम दिखाते थे तो गलती हो जाती थी। अब ये होता है कि हमने बीस जोक करे तो उसमें से दो नहीं चले, लेकिन जनता को हम थोड़ी पता लगने, उनको लग रहा है अठारह ही जोक थे।
हाँ। <laughs> राइट।
ये होता है।
कभी अगर कई बार जैसे आपने पेशेंस की बात करी, So many time it happens कि it takes time, कि वो जो आपका टाइम आने में टाइम लग जाता है, तो आप भी उस जोन से गुजरे होंगे। So how did you deal with that time जब कोई एक सैडनेस रहती है या फिर एक इम्पेशंस अंदर से एक फ्रस्ट्रेशन सी आने लगती है कि यार मेरा कब होगा, when when will I get that breakthrough.
मेरे को फ्रस्ट्रेशन इस बात से आई थी कि मैं सारी तैयारियां कर रहा हूँ, सब कुछ सीख रहा हूँ, मेरे को बड़ी जगहों पे मौके नहीं मिल रहे थे। तो वो किसी इंसान को मौके मिल रहा है, आपको नहीं मिल रहा है, और उसी इंसान को दस बार मिल रहा है लेकिन आपको एक भी बार नहीं मिल रहा है। तो थोड़ा सा ऐसा आया। फिर जब वीडियो निकालना था तो क्लब्स में स्पॉट नहीं मिल रहा है कि भाई रिकॉर्ड कराना है, क्योंकि उनका भी ये रहता है कि वो जाने माने लोगों को ही देते हैं और हमारी कोई पहचान नहीं थी, हम जानते नहीं थे ज़्यादा लोगों को। तो वो इस
ये कब की, कब कौन से साल की बात चल रही है?
ये 2021 की बात है।
2021 तक भी?
हाँ, 2021 में मेरा था कि मुझे वीडियो निकालना है। मैंने मार्च में डिसाइड किया था कि मेरे को वीडियो निकालना है। मार्च से मैं वीडियो निकालने के लिए रेडी बैठा हूँ और मेरे को रिकॉर्डिंग के लिए स्पॉट ही नहीं मिल रहा है।
अच्छा।
तो वो जो स्पॉट मेरे को मिला मार्च में, मैंने डिसाइड करा था वो, तो वो ना मेरे अंदर तो एनर्जी आ गई थी ना, मुझे कुछ करना है। अब आपको स्पॉट ही नहीं मिल रहा, अब वो आपके अंदर ही भरी हुई है। फ्रस्ट्रेट हो रहा है कि क्यों नहीं मिल रहा। कई बार तो ऐसा हुआ कि क्लब वाले ने बोला कि आपका स्पॉट, जैसे आज मार्च में दस तारीख है तो आपका स्पॉट दस तारीख को अप्रैल में है, आपने आठ तारीख तक वेट करा, आप रेडी हो आप जाने के लिए, आठ तारीख को बंदा रिप्लाई ही नहीं कर रहा।
ओहो।
दस तारीख को आपने फ़ोन करा तो वो कह रहा अरे यार सॉरी वो तो नहीं हो पा रहा, और ऐसा उसने चार बार करा, चार महीने उसमें वेस्ट करे। मतलब मैं एक महीने तक एक्साइटेड हूँ और वो मेरे को लास्ट मोमेंट पे मना कर रहा है, चार महीने इसमें गए।
ओ
तो
क्या समझाते थे अपने आप को उस पलों, ऐसे पलों में?
गुस्सा आती थी बस यही कि भाई क्या कमी आ रही है, ऐसा लगता था यार हो ही नहीं पाएगा, मतलब बहुत हाथ पैर मारे उसके लिए। तब जाके वो एक कॉमेडियन थे, उनसे बातचीत हुई तो उन्होंने कहा ठीक है यार मैं देखता हूँ अगर इतना परेशान हो रहा है तो। उन्होंने बात करी। फिर वो स्पॉट जो मार्च में मिलने की कोशिश थी वो मिला सितंबर में, सितंबर ट्वेंटी नाइन थर्टी, और वो भी इस पे मिला कि भाई आ जाओ देख लेते हैं।
ओहो।
और वो उस टाइम ना रिकॉर्डिंग में डरते हैं लोग क्योंकि बारिश का सीज़न रहता है और वो पता चल जाता है ऑडियो में। तो हमने क्या रिस्क लेते हैं भाई, क्या करें हमारे पास तो मतलब हमें तो हम ये थोड़ी बोल सकते हैं हमें मिला नौ महीने में, हम थोड़ी कह सकते हैं बाद में तो, तो जो है वो है। फिर बहुत सारा फ्रस्ट्रेशन तो था ही अंदर, गए वहाँ पे परफॉर्म किया तो वो तब जाके वो रिलीज़ हुआ। मतलब वो जो सात महीने थे ना बहुत मतलब गुस्से में गुजरे थे अपने। आ, मतलब फिर शहर में भी मज़ा नहीं आ रहा था परफॉर्म करने में, ऐसा लग रहा था यार अब ये छोड़ना है करना है, और डर था कि अगर हम्म, भोपाल में,
दिल्ली थे उस टाइम पे? अच्छा, उस समय भोपाल में थे।
हाँ मैं वहीं से कर रहा था, मतलब
अच्छा अच्छा, तो क्लब भी वहीं का ढूंढ रहे थे उस टाइम पे?
मुंबई।
अच्छा, क्लब मुंबई का चाहिए था।
एक जिस क्लब की मैं बता रहा हूँ वो मुंबई का नहीं था, जिसने मेरे को चार महीने तक लटका के रखा वो अलग था, मुंबई वाला नहीं था वो। मुंबई वाला तो मिल गया मेरे।
तो मेरे लिए फिर फ़ायदा ये था कि मैं जिसके लिए परेशान हो रहा था उस क्लब से अच्छा हुआ मैंने नहीं निकाला, थैंक गॉड मैंने इस क्लब से निकाला, क्योंकि मैं यहाँ ज़्यादा कंफर्टेबल था। और जहाँ
तो जो बरसात वाला जो मिला था वो मुंबई में मिला था।
मुंबई का था, मुंबई का था, और पहले दिन बरसात हुई थी, तो पहले दिन की रिकॉर्डिंग में मैं नर्वस हो गया था क्योंकि बरसात हो रही, पता चल रहा है आपको, आवाज़ आ रही है, आप नर्वस होकर चेहरे पे दिख गया। सेकेंड डे बरसात नहीं हुई थी और सेकेंड डे का वीडियो ही इंटरनेट पे।
अरे वाह! तो फिर उस पर कितना क्या व्यूज़ आए, क्या माहौल मिला?
अभी साढ़े ग्यारह मिलियन है उस पर।
हाँ, हाँ, हाँ,
फिर एक और वीडियो डाला मैंने तीन महीने बाद, उस पर नाइन पॉइंट सिक्स मिलियन उस पर हो गए।
क्या बात है।
हाँ।
और शुरुआत में ऐसा भी कुछ हुआ था कि you are getting viral but लोग आपके पेज तक नहीं पहुंच रहे थे, ऐसा कुछ भी हुआ था क्या कि अलग अलग पेजेस से आपकी रील्स वायरल हो रही थी?
ये तो होता ही है।
तो मतलब कि बहुत सारे लोग जान रहे थे फेस से, but that thing was not reflecting in terms of subscribers and followers, ऐसा भी हुआ था?
हाँ हाँ एक नहीं नहीं सब्सक्राइबर्स तो मेरे थैंकफुली बहुत अच्छे बढ़ गए थे। मैं इलेवन डेज़ में मेरा हंड्रेड के हो गया था सब्सक्राइबर, मतलब मतलब चैनल स्टार्ट किया और ग्यारह दिनों में हंड्रेड के हो गए थे।
और वाह, अरे वाह,
तो वो सब्सक्राइबर का तो मेरे को दिक्कत नहीं आया।
राइट,
दिक्कत आ रही थी इंस्टाग्राम पे शुरू में आई थी कि भाई होता क्या है कि कुछ लोग बैठे हुए हैं इस दुनिया में, जैसे ही आपका वीडियो आता है आपने सोचा भी नहीं है इसका क्या करना, उन्होंने डाउनलोड किया, एडिटर को भेजा, उसमें से पंद्रह बीस रील काटी और शाम तक डाल भी थी। आपको आइडिया ही नहीं, वो बैठे ही इसलिए। तो जब इंस्टाग्राम पे इतनी ज़्यादा सेम चीज़ डल जाती है तब आप खुद डालते हो तो वो उसको डुप्लीकेट लगता है और वो उतनी रीच नहीं देता उसको।
it's not going to work, राइट.
तो अब ये होने लगा है कि कॉमेडियंस ये कर रहे हैं कि जैसे ही वो वीडियो आता है तुरंत वो डाल देते हैं।
रील्स रील्स बना के तुरंत ही डा तुरंत ही डाल देते हैं।
हाँ, एक रील तो डाल देते हैं एटलीस्ट। मैंने वीडियो डाला था, मेरा एक वीडियो डाला था, मैंने यूट्यूब पे डाला, शाम को मैं चेक कर रहा हूँ एक घंटे के अंदर वो फेसबुक पे डला हुआ है
<laughs>
किसी चैनल पे। लोग बहुत फास्ट है।
बहुत तेज है।
तो इस चक्कर में क्या हो रहा है, मेन क्रिएटर के पास आ नहीं पाती चीज़ें, पर वो शुरू में हुआ था। बट फिर जब मैंने एक्सक्लूसिव कंटेंट डाला जो मेरे पास ही एक्सेस है कि भाई मेरा टीवी का शो जो है मेरे पास ही है उसका, तो मैंने उसको एडिट कर करके डाला, तो उससे मेरे काफ़ी फॉलोअर्स बढ़े थे इंस्टाग्राम पे भी, यूट्यूब पे भी, तो वहाँ से थोड़ा फ़ायदा हुआ था।
तो अभी आपका चैनल इसी haseeb khan नाम से ही है? चैनल का नाम क्या है?
हाँ, haseeb khan यूट्यूब पे।
haseeb khan के नाम से ही अभी चैनल चल रहा है। ब्यूटीफुल। लाफ्टर चैलेंज की अपॉर्चुनिटी कैसे बनी?
जब हुआ क्या था कि वीडियो चला ना तो अगले दिन मेरे पास फ़ोन आया, मतलब मेरे वीडियो पे कुछ व्यूज़ हो गए थे, हंड्रेड के हो गए थे एक दिन में। तो अगले दिन मेरे पास एक फ़ोन आया एंड कोई बंदा था, कहने लगा कि एक टीवी शो के लिए बात करनी है।
अच्छा।
हाँ, अब होता क्या है कि जब आप एकदम से बिल्कुल बोलते हैं ना फर्स्ट चर्च ऐसा कुछ बोलते हैं, यहाँ से यहाँ से अब यहाँ तक आए हो तो आप एक इतने जल्दी थोड़ी यकीन कर लोगे आप। शुरू में तो लग रहा है पागल बना रहा है, क्योंकि चार साल से बनाया हमको लोगों ने, तो हमें तो लग रहा है पागल बना रहा है।
<laughs> राइट। हाँ।
तो हमने कहा ऐसे फालतू कोई होगा। उस टाइम मेरा एक दोस्त था, मैंने उसको फ़ोन लगाया, मैंने कहा एक आदमी है तुम्हारे पास भी फ़ोन आ सकता है, उसको ज़्यादा भाव मत देना, वो पागल बना रही है, टीवी मीवी की बात कर रहा है। <laughs> वो भी कह रहा हाँ ऐसा ही है, वो भी कह रहा हाँ यार सही बात है। फिर वो दो तीन दिन बाद उसका फ़ोन आया मेरे पास, मेरे दोस्त का, कहला नहीं भाई वो सही कह रिया था, कहला सही में टीवी शो है। मैंने कहा ठीक है तो भाई देखते हैं। फिर मैंने उसको सीरियस लेना शुरू करा थोड़ा सा, तो वो पता नहीं कहाँ कहाँ की बातें करता था, मैं ऐसा शो प्लान कर रहा है, आप बताइए कैसा कर सकते हैं। मैंने कहा मैं क्यों बताऊँ भाई तेरे को, तेरा शो है तू बता। कह रहा हम कॉमेडी भी होगी, गेमिंग भी होगी, वो हर कुछ ही कॉन्सेप्ट बता रहा था, तो इंटरेस्ट हट गया था मेरा उससे। फिर एक दिन बोलने लगा आप मीटिंग करने आ जाओ, तब मेरे को थोड़ी सी सीरियसनेस आई। उसने मेरे फ़्लाइट की टिकट बुक करे। मैंने कहा नहीं यार अब तो फालतू चीज़ नहीं है, फ़्लाइट का टिकट बुक कर रहा हूँ। तो मैं पहली बार ही फ़्लाइट में बैठा था, तो मैं तो मैं तो उसको जानना नहीं चाहता था, मैं चला ही इसलिए गया चलो एक बार फ़्लाइट में बैठने मिलेगा, स्टार्ट तो करें, मैंने सोचा।
<laughs>
तो वहाँ गया, तब उसने वहाँ पे बताया कि इस तरह का शो हो रहा है। तो फिर एक मीटिंग में भी कंफर्म नहीं हुआ कि वो लाफ्टर चैम्पियन हो रहा। दूसरी बार जब उसने बुलाया तो मेरे काफ़ी दोस्त भी वहाँ थे, उन्होंने कहा ये लाफ्टर चैम्पियन हो रहा है। और हमने कहा अरे ये बढ़िया चीज़ हो गई यार, हमने, क्योंकि ये तो बचपन में देखते थे ना, ये तो मेरा, हाँ हाँ ये तो देखा हुआ था।
राइट। राजू श्रीवास्तव और सुनील पाल और ये सब।
ये तो ऐसा था कि मैं सोचता था कि यार ये लोग कैसे लिख लेते हैं, मतलब उस टाइम पे जब सात आठ साल के थे, तो अब वो चीज़ थी कि ये तो करनी है भाई का। तो बताया उन्होंने कि इतनी इतनी तारीख को हो रहा है, काफ़ी इंटरनल प्रोसेस होती है उसकी,
अच्छा, उसमें कुछ ऑडिशंस वगैरह भी होते हैं या डायरेक्टली आप लोगों को तो डायरेक्टली लिया या ऑडिशंस?
अलग अलग प्रोसेस रहती हैं सबकी। मतलब हमारी प्रोसेस ये थी ऑडिशन का, मतलब वो लोग वहाँ पे भी चेक करते हैं ना परफॉर्म करा करा के कि कौन सही है। कई बार उनके होटल में वो ऑडिशन चल रहे होते हैं, जैसे यहाँ हम कर रहे हैं वैसे वहाँ पे सेटअप एक माइक लगा के कर रहे हैं। तो वो बड़ा ही प्यारा फील था, मतलब जो भी दो तीन महीने रहा वो। हालांकि मेरा इतना सही चला नहीं था लाफ्टर चैम्पियन में, पहले एपिसोड में गया था मैं तो एलिमिनेट हो गया था मैं।
फर्स्ट एपिसोड में हो गए थे क्या?
हाँ फर्स्ट एपिसोड में हो गया था, मेरे को समझ में नहीं आया कि मैं भाई मैं अपना पूरा कर रहा हूँ। फिर उन्होंने कहा कि अरे नहीं नहीं वो उस टाइम पे थोड़ा सा इशू चल रहा था, आपको वाइल्ड कार्ड में बुलाते हैं, आप टेंशन मत लो। मेरे को वाइल्ड कार्ड में बुलाया, फिर एलिमिनेट कर दिया उनने। <laughs> इनके यार फिर एक ही बार में बेइज्जती हो चुकी, तुम दोबारा बुला के कर रहे हो। फिर वो
तो वाइल्ड कार्ड में फर्स्ट टाइम में एलिमिनेट हो गए थे क्या?
वाइल्ड कार्ड में पता नहीं क्या हुआ था, पहले वो कहने लगे कि भाई हम दस में से चार कॉमेडियन लेंगे, दस लोगों ने परफॉर्म किया था तो हमारा भी अच्छा गाया था। फिर फाइनल उन्होंने कह दिया नहीं दो ही ले रहा है, तो अब दो में हम छट गए।
अच्छा।
तो वो फिर उनने तीसरी बार फ़ोन करा कि हम एक एपिसोड और प्लान कर रहे हैं, कोई ज़रूरत नहीं, कि मैं नहीं आ रहा, मैं समझ गया तो आप प्लान तो हैट्रिक करवाओगे फिर।
<laughs>
ठीक है, मैंने कहा दो, मैं मैं नहीं, दो बार हो गया।
तो फिर third time you didn't go
मैंने कहा ठीक है भाई, इतना इनफ है मेरे लिए। बट मेरा वो ठीक है, वहाँ जो भी था नहीं हुआ सिलेक्शन, बट जो जब वो वीडियो यूट्यूब पे आया तो बहुत चला।
बट इम्पैक्ट तो रहा आई think यस
हाँ, और वो वीडियो इंस्टाग्राम पे आया तो बहुत चला। एक मैंने उसकी रील डाली थी, it goes like twenty three million.
वाह
तो कंटेंट तो अच्छा था, अब ठीक है उनका जो भी जजिंग प्रोसेस था, बट वो चीज़ इंटरनेट पे बहुत चली।
हाँ इंटरनेट पे बहुत चली थी और मुझे तो याद भी नहीं कि सिर्फ एक ही एपिसोड था, मुझे तो लग रहा था कि you were consistently there but impact was there.
हाँ। हाँ, दो नहीं दो एपिसोड किए थे मैंने।
Impact भी कई बार बहुत मैटर कर जाता है।
हाँ, उनके अलग अलग पैरामीटर्स थे ना, मतलब जज करने के, तो कहीं हम फिट नहीं बैठे होंगे, बट इंटरनेट पे तो सभी की जनता है।
कहते हैं कि laughter is the best medicine. तो कभी कोई ऐसा इंसिडेंस हुआ जहाँ पे आपके किसी फैन ने आके शेयर किया हो कि बिकॉज ऑफ योर कॉमेडी और may be watching your videos उनको कोई राहत मिली हो किसी बीमारी में या डिप्रेशन में?
हाँ हाँ, काफ़ी लोगों का आया है मेरे पास। एक्चुअली वायरल होने से भी पहले, जब वीडियो नहीं डाला था उसके पहले मैंने एक छोटा सा शो करा था तीस मिनट का, जूम पे किया था मैंने वो शो। तो उसमें दो से तीन ऑडियंस ऐसी थी जो <laughs> मोबाइल पे मेरे को देख रही थी and they were Covid patients. वो फ्री टिकट रखा था मैंने, तो वो बड़े खुश हुए, कहने लगे भाई हम तो मतलब परेशान थे, हम मतलब वो वार्ड में हैं और कोरोना वगैरह हुआ था उनको, हम ऑलरेडी डिप्रेशन में थे, परेशान थे, हमें ये बीमारी हो गई, तो हमें आज बहुत अच्छा लगा। तो उन्होंने बढ़िया जेन्युइन फीडबैक दिया था बहुत, कहला मैं इतना तो हंसे ही नहीं हम कभी, तो वो बहुत अच्छा फील आया था मेरे को। बाकी लोग डीएम में कहते रहते हैं, कुछ कुछ जेन्युइन फीडबैक आते रहते हैं कि भाई हमें इस चीज़ में अच्छा फील हुआ।
राइट। एक्चुअली इवन मैं कई बार कपिल शर्मा के शो में लोग आके कहते हैं कि मैं पेशेंट था, कैंसर का पेशेंट था और उस टफ टाइम के अंदर it was very helpful for me.
हाँ,
Right. So कई बार एक बहुत इम्पैक्टफुल रह जाता है लोगों के लिए।
कठिन वक्त काटना आसान हो जाता है।
यस। लाफ्टर का लोगों की मेंटल स्टेट पे या mental health पे और किस तरीके से आप असर देखते हो, हाउ इट, क्योंकि इसके दो पहलू होते हैं कई बार कि सपोज़ किसी को कोई बीमारी है, सपोज़ कोई डिप्रेशन से गुजर रहा है या और कोई आ, कोई मे बी जेंडर इशू है, जब लोग उसका मजाक बनाते हैं तो वो मजाक कई बार इंसान के अंदर गलत mental health क्रिएट करता है और वहीं एक तरफ ऐसा भी होता है कि पॉजिटिव भी करता है। तो दोनों में क्या आपका पर्सपेक्टिव है?
वो एक्चुअली ना इंसान की फितरत पर डिपेंड करता है वो किस तरह से ले रहा है। कई बार ऐसा होता है कि आप बहुत बड़े इशू से गुजर रहे हो, आपको लग रहा है कि यार ये सिर्फ मेरे साथ ही हुआ है, आप किसी को बता नहीं रहे, और उसकी वजह से आप डिप्रेशन में हो। लेकिन एक बंदा आके बता रहा है उसी के बारे में और उसका मजाक उड़ा रहा है, और वह ऐसे ऐसे सिचुएशन बता रहा है जिससे आप रिलेट कर रहे हो, हाँ ये तो मेरे साथ भी होता है, लेकिन मैं परेशान हो रहा हूँ, ये मजाक उड़ा रहा है उस चीज़ का। तो जब वो देखता है कि सेम इश्यू को ये काफ़ी लाइटली ले रहा है और ये खुद का मजाक बना रहा है, तो उसको हल्का लगता है थोड़ा सा कि मैं ही नहीं हूँ मतलब जो इससे परेशान है। एक एग्जाम्पल ले लिया, कोई लड़का है, और उसके साथ कोई रिलेशनशिप ठीक नहीं चली, कुछ भी हो सकता है रिलेशनशिप में, उसको लगा कि यार ये तो मेरे साथ बहुत ज़्यादा गलत हुआ है, ये तो दुनिया में किसी के साथ नहीं हुआ आज तक, कोई दूसरा बंदा आया उसके साथ दस बार हो चुका है ये।
हाँ।
और मेरे को तो यही बेटर लगता है कि कॉमेडी के थ्रू आप अपनी इनसिक्योरिटीज़ का मजाक उड़ाओ। तो बहुत से लोग ऐसे हैं जो बेचारे परेशान हो रहे हैं। अ, मेरे साथ मैंने काफ़ी अपने स्किन कलर का बहुत मजाक उड़ाया है इनडायरेक्टली। ऐसा भी नहीं उड़ाया है कि मेरी जनता को ही मेरे बारे में बुरा लगने लगे, इनडायरेक्ट वे में।
राइट।
अब होता है क्या कि बहुत से जो इस तरह के लोग होंगे दे आर लाइक कि यार अगर ये कर रहा है तो इट्स ओके ना, मतलब फिर इतना परेशान होने की ज़रूरत नहीं है।
राइट, वो एक नॉर्मलाइज हो जाती है वो चीज़।
हाँ।
एक बार आप उसको एक हल्के लाइट कॉमेडी एस्पेक्ट में बोल देते हो तो then it becomes normalise, right.
हाँ, तो वो वही बात है ना कि आप वो उस इंसान को लगता है कि यार ये इतना बड़े लेवल पे ये बंदा खड़ा हुआ है और ये भी सेम इशू से गुजरा हुआ है तो इट्स नॉर्मल, अब वो उतना परेशान नहीं होता है।
वही वो कहीं ना कहीं शायद ये देखता है कि ये इससे गुजर के भी इतना सफल है और खुश है इसके बारे में, तो उसे लगता है कि मैं शायद ओवर थिंक कर रहा हूँ, मुझे भी इसको नॉर्मलाइज करना चाहिए।
और दूसरा जो एस्पेक्ट था कि लोग गलत वे में ले लेते हैं, ऐसे लोग बहुत कम हैं एक्चुअली, और ये ज़्यादातर तभी होता है, ये मोस्टली बहुत ज़्यादा डार्क फेज़ होता है, जैसे कि जिसको आप निगलेक्ट नहीं कर सकते, किसी की डेथ हो गई हो और कोई बंदा डेथ पे मजाक बना रहा है। लेकिन इसमें एक बहुत बड़ा ये भी है कि वो बंदा किस तरह से मजाक बना रहा है। वो बना इस तरह से रहा है कि सामने वाला चाहे डिप्रेशन में हो या ना हो उसको बुरा ही लगेगा, या कई बार हो सकता है कि वो इस तरह से मजाक उड़ाए कि बुरा ही ना लगे।
आपके अकॉर्डिंग कौन से टॉपिक्स में टच करने में कॉमेडी में आपको एक डाउट रहता है कि यार इसका गलत मीनिंग जा सकता है, लोग हर्ट हो सकते हैं, सेंटिमेंट हर्ट हो सकता है। जैसे इंडिया में आप जैसे रिलीजन ले लीजिए या फिर प्रधानमंत्री पे अगर आपने जोक कर दिया या रिलीजन पे जोक कर दिया या और कुछ सेंसिटिव टॉपिक्स हैं जिन पे आपने अगर जोक कर दिया तो when you write your jokes तो किन चीज़ों को टच करने में डर लगता है कि यहाँ पर इसकी है जोन?
रिलीजियस तो है ही, उसमें ऐसा लगता है कि आजकल माहौल ये ना कि भाई लोग और ये नहीं देखते जोक क्या है, लोग देखते हैं बस ये एक पर्टिकुलर नाम आया है और ये एक रिलीजियस चीज़ से रिलेटेड है, तो बस लोग ऑफेंड हो जाते हैं। और मेरा थोड़ा सा ये रहता है कि यार अगर मैं ढाई घंटे के जोक्स लिख रहा हूँ और ये जो रिलीजियस पार्ट है ये सिर्फ एक आध मिनट का मेरे दिमाग में आ रहा है, तो मैं इसके चक्कर में वो क्यों बर्बाद करूँ, मैं छोड़ देता हूँ। मेरे को कॉमेडी करनी है, मेरे को उलझना नहीं है लोगों से।
क्योंकि कुछ एक कॉमेडियन थोड़ा सा रिजिड रहते हैं और इन चीज़ों पे करते हैं और फिर उसकी आई थिंक काफ़ी कीमत चुकानी पड़ती है उन्हें।
हाँ, मतलब वो ठीक है, उससे डील करते हैं फिर वो लोग बेचारे अंडरग्राउंड रहते हैं काफ़ी दिनों तक।
कभी हुआ आपके साथ में ऐसा कि कभी कोई आ, मैं नाम अब मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है शायद, अगर मैं ना, जो बहुत इंटेलेक्चुअली लिखते हैं वरुण ग्रोवर हैं या वरुण ग्रोवर ही है उनका नाम, बहुत अच्छे है, थोड़ा सटायर में बहुत करते हैं।
मेरे साथ तो हाँ, बहुत प्यारा लिखते हैं हाँ।
तो उनका शायद एक क्लिप कहीं देखा था कि वो किसी कॉरपोरेट में कर रहे थे, आई थिंक वो खुद ही इस किस्से को बता रहे थे। तो वहाँ पे उन्होंने शायद पता नहीं कोई रिलीजन पे या किसी चीज़ पे बात कर दी, तो एवरीबॉडी गॉट ऑफेंडेड, चलता शो बंद करवा दिया गया और उन्हें काफ़ी बोला गया और इस तरीके की चीज़ हुई। So have you experience such things कि जहाँ पे कोई ऑफेंड हो गया हो आपके चलते शो में?
ऐसा तो कभी हुआ नहीं। आ, मतलब मेरी जनता अच्छी बात है, बहुत चिल है, मतलब बहुत मस्ती करते हैं वो लोग, उनका मतलब ऐसा कोई ऑफेंड नहीं हुआ आज तक। इंटरनेट पे कुछ लोग ऑफेंड हुए हैं। अब इंटरनेट पे तो आप कुछ भी बात कर दो, आप ये कह दो ये ये दीवार मेरे को पसंद नहीं है, बोलेंगे तूने कैसे बोला दीवार के बारे में, तो लोग इतने पागल हैं, कुछ भी बोल दो आप।
इंटरनेट <laughs>
मैं अपने उसमें बोल रहा हूँ, मम्मी पापा पे जोक कर रहा हूँ कि हाउ डेयर यू, तू अपने मम्मी पापा का मजाक के, और मेरे मम्मी पापा चले, उनको कोई मतलब नहीं है, ये ऑफेंड हो रहा है मेरे मम्मी पापा के लिए, है ना। तो लोग खाली बैठे हुए हैं। मैंने जोक करा गाड़ी के ऊपर, भाई गाड़ी पे जोक कर रहा हूँ मैं, इतना नीचे आ गया, नैनो गाड़ी पे जोक कर रहा हूँ, नैनो के बारे में कैसे बोला, हाँ तुझे पता भी है नैनो क्यों बनाई गई थी, अरे मुझे क्या पता करना।
नैनो के बारे में क्यों बोल दिया,
<laughs> मैंने बस इतना ही जोक करा, मैंने कहा नैनो गाड़ी से अगर आप टकरा जाओ तो पहले से ठीक चलने लगते हो। तो उसको अब वो ऑफेंड हो गया, अरे तो मैं मजाक ही तो कर रहा हूँ भाई। हर चीज़ पर ऑफेंड होना लोगों, तो कुछ चीज़ों को तो आप कर ही नहीं सकते, मतलब आप फिर ऐसा है कि फिर इतना सोचोगे ना तो आप कॉमेडी नहीं कर पाओगे, हर चीज़ पर ऑफेंड हो जाएंगे भाई।
कैसे करोगे कॉमेडी? सही बात है। How do you deal with that? आप खुद अपने आप को कैसे इसमें समझाते हो? बिकॉज मैनी टाइम्स ये जो कई बार ट्रोलिंग मीम्स अगर इस प्रकार की थोड़ी ज़्यादा हो जाए तो फिर how do you take that, कैसे अपने आप को समझाते हैं?
बहुत सी ज़्यादा ट्रोलिंग हार्मफुल नहीं होती है। एक्चुअली क्या है कि बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम पहुंच जाता है ना जब, तो होता है। जैसे कि अभी एक जोक था मेरा, उसमें थोड़ा सा लोग ऑफेंड हुए थे। आ, मैं एक्चुअली अपने पेरेंट्स पे जोक करता हूँ कि भाई आ, मैंने टीवी पे किया हुआ है वो जोक कि मेरे को इस तरह के ड्रीम आते थे जिसमें मेरे मम्मी पापा की डेथ हो जाती है। तो अब ये मुझे आते थे, मैं ऐसे बना नहीं रहा हूँ कुछ, मुझे आते थे। अब मुझे जब आते थे तो मैं बहुत डरता था, मतलब कि यार ये सब क्यों आ रहा है मेरे को थॉट। तो मैंने सोचा यार जब ये हो ही रहा है तो इस पर क्यों ना लिखा जाए। और बहुत से लोग आते होंगे, मेरे को लग रहा है, पता नहीं कई बार आया है कि मम्मी के साथ कुछ हो गया, पापा के साथ कुछ हो गया।
भाई बहुत सारे लोग, it's a part.
हाँ, तो मैंने वही बोला, मैंने कहा मेरे को ऐसे सपने बहुत आते थे, तो मैं घबरा के उठता था, ऑब्वियसली घबराऊंगा। और फिर अगर मैं घबराया हूँ तो मम्मी पापा को ढूंढूंगा घर के अंदर, दिखेंगे तो फिर रिलैक्स करूँगा, हाँ भाई इट्स अ ड्रीम। तो मैंने बस यही कहा कि ये मेरे साथ बहुत ज़्यादा होने लगा था, तो मम्मी पापा थोड़े स्मार्ट हो गए, तो जब भी मैं घबरा के उठता हूँ वो छुप जाते।
अच्छा।
तो ये एक जोक था, तो वो तो वहीं ऑफेंड हो चुके थे कि मम्मी पापा का डेथ का सपना आया कैसे, है ना।
अच्छा।
तो अब मैं आगे बता रहा हूँ कि वो मेरे को डॉक्टर के पास लेके गए थे, लाइक कि हमारे बच्चे को ऐसे ऐसे सपने आ रहे हैं, भाई देखो। डॉक्टर कह रहा बच्चा आपका ठीक है, बस दिन भर जो ये सोचता रहता है इसके सपने में आता है। तो वो वहाँ से मेरे ऊपर चढ़ गए कि भाई तू क्या सोचता रहता है। I am like कि नहीं तुम लोग तो प्लेन क्रैश में मारे गए थे, बट हम गरीब हैं, ये झूठ ही होगा। तो ये इस पे इतने ऑफेंड हो गए लोग कि तूने मम्मी पापा की डेथ के बारे में बोला, तू अपने पेरेंट्स का कैसे मजाक उड़ा। अरे भाई मेरी रियलिटी थी कुछ, या तो मैं उससे डर लूँ, परेशान हो लूँ, या मैंने उस पर एक जोक बना दिया। उस जोक पर मैंने फेसबुक पे डाला, दस मिलियन व्यूज़ चले गए उस उस पर मैंने कमेंट ऑफ कर दिए, मैंने कहा मुझे ज्ञान चाहिए ही नहीं।
अरे वाह।
हाँ, क्योंकि जो अच्छे लोग हैं वो आपका वीडियो देखेंगे और आपको फॉलो कर लेंगे, जो फालतू लोग हैं वो कमेंट करके जाएंगे।
यस, ये मैंने बहुत नोटिस किया है कि ज़्यादातर अच्छे लोग कम कमेंट करते हैं, वो लाइक करके चले जाएंगे, लेकिन जो फालतू कमेंट वो सबसे ज़्यादा कमेंट्स के अंदर दिखाई देते हैं।
हाँ, वो खाली बहुत है ना उनको बहुत कुछ।
पता नहीं क्या इसका रीज़न है।
कुछ लोगों ने तो ऐसे लिखा है कमेंट में प्रॉपर, उनको लग रहा मैं पढ़ूंगा ये चीज़। वो पूरा उन्होंने बता दिया है कि मेरी आगे की लाइफ कैसी होनी चाहिए, मुझे किन चीज़ें किन किन चीज़ों पर ध्यान देना चाहिए, आगे से मुझे किस तरह की कॉमेडी करनी चाहिए। मेरा एक प्रॉपर जोक था, उसमें मैं सिंपल सा जोक कर रहा हूँ कि मैं इतना वेला हूँ कि अजय देवगन आके कहता है टीवी पे बोलो जुबां केसरी, तो मैं बोल देता हूँ।
हाँ।
ये मेरा जोक है, ठीक है, ये मेरा जोक है। अब इसके नीचे कमेंट क्या आ रहा है कि लुक्स अच्छी चली गई रील, तो लोग का एक बंदा कमेंट आया, कह रहा है कि अभी तो हम इसको सपोर्ट कर दे रहे हैं, लेकिन देखना आगे जाके ये भगवान पे जोक्स करेगा। ये फ्यूचर के लिए ऑफेंड हो रहा है, अभी नहीं, अभी दिक्कत नहीं है इसको, फ्यूचर में ये करेगा, इसको पता मैं क्या करने वाला हूँ। दूसरा बंदा आया उसके नीचे, उसके कमेंट के रिप्लाई में, भाई तुझे कैसे मालूम ये करेगा, अभी तो इस इस जोक में कोई प्रॉब्लम थोड़ी है। फिर उसके रिप्लाई में वो लिख रहा नहीं ये लोग करते हैं आगे जाके। चौथा कमेंट आ रहा है, वो जो बंदा मेरा साथ दे रहा था, कह रहा हाँ भाई तू ठीक कह रहा है। मैंने दोनों को ब्लॉक करा। इनका क्या करोगे आप, इतने खाली हैं ये, आगे का सोच के ऑफेंड हो रहे हैं। अगर कुछ अच्छा चल रहा है ना तो आगे के लिए ऑफेंड, तो वो आप कुछ नहीं कर सकते,
कुछ नहीं कर सकते, सही बात है, इम्यून ही रहना पड़ेगा आपको।
आप अपना काम करते रहो बस। कुछ टॉपिक्स हैं जो जनरलाइज है कि इन पे इन पे इन पे नहीं बोलना, बाकी आप बोलोगे तब भी आप ये नहीं कह सकते कि लोग ऑफेंड नहीं, लोग हर बात पे ऑफेंड हो जाते हैं।
तो कौन से ऐसे टॉपिक है जिनसे दूर रहना पसंद करते हो?
ऑब्वियसली एक तो रिलीजियस ही है, पॉलिटिकल भी मैं तो कहूँगा बचो आप थोड़ा सा। कुछ डार्क टॉपिक्स हैं किसी की डेथ से रिलेटेड, उस तरह के आप बचो। बाकी हाँ, बहुत ज़्यादा जो कमज़ोर वर्ग है उसका मजाक उड़ाने से बचो। कुछ लोग तो ऑफेंड हो जाएंगे, जैसे आप कोई डिसेबिलिटी पर मजाक बना रहे हो तो लोग ऑफेंड हो सकते हैं, या बहुत ही ज़्यादा गरीब इंसान पर मजाक बना, या मिडिल क्लास पर तो चलता है मीडिया, बहुत ज़्यादा गरीब पे बनाओगे आप तो वो लोग ऑफेंड हो सकते हैं कि यार तब मत करो।
<laughs> बट इस मामले में मैंने I think Abhishek Upmanyu को देखा है कि वो ज़्यादा ध्यान नहीं रखता है इस मामले में, बिल्कुल बिंदास। I have seen him talking, but one thing that was important, recently made a video on anxiety और समथिंग.
हाँ,
So do you think that इस तरीके के टॉपिक को नॉर्मलाइज करना, और वो भी खुद का मजाक भी उसकी जो बोलने की है उस पर भी शायद ही kept, so how important it is to normalize these things कि एक तरीके से इस पे जब कॉमेडी में बात होती है तो सोसाइटी में चीज़ें नॉर्मलाइज भी होती हैं।
नॉर्मलाइज का मैं ऐसे समझता हूँ कि एक कॉमेडियन सबसे पहले अपने आप के बारे में बताता है। Comedy is like going on a date with a girl for the first time. जब आप पहली बार किसी लड़की के साथ डेट पे जाते हो तो आप उसको बताते हो कि मेरा नाम ये है, मैं यहाँ रहता हूँ, मेरे घर में इतने लोग हैं, या मैं इस तरह से सोचता हूँ, मेरे को चाय पसंद है या मेरे को खाने में ये पसंद है। आप यही बताते हो। आप डायरेक्ट जाके ये नहीं कहते कि वो राहुल गांधी ऐसा कर रहा है और मोदी ऐसा कर रहा है या फिर मेरे घर के बगल वाला ऐसा कर रहा है। आप फालतू बातें नहीं बताते हो।
Right,
Same thing with comedy. जब आप शुरू में जनता के सामने आते हो तो आप बताते हो कि मैं ऐसा इंसान हूँ, मैं इस तरह से सोचता हूँ, मेरे को ये ये प्रॉब्लम है। सेकंड मीटिंग में हो सकता है आपकी गर्लफ्रेंड को आप पता चले कि तेरे को ये ये बीमारियाँ भी हैं। थर्ड मीटिंग में उसको लगे कि ठीक है जैसी भी है but I can deal with it. तो पहले अपने आप को खोल के रखो जनता के सामने, जैसे आप गर्लफ्रेंड के सामने रखते हो।
राइट,
उसके बाद रिलेशनशिप या करियर चलता है कि हमें तेरे बारे में अब सब पता है, अब बता तू, हम अब तू टिंडर के बारे में बताएगा तो भी सुनेंगे, क्योंकि हम जान चुके हैं ना तेरे को।
राइट,
कई बार कुछ लोग ऐसे होते हैं, उनका पहला वीडियो आता है, मतलब इंसान ने तेरे को पहली बार देखा, तेरी शक्ल भी समझ में नहीं आ रही कि किस तरह का तू इंसान है, और वो हैवी टॉपिक्स उठा लिया उसने। तो जनता कहती पहले तो तू है कौन बताने वाला, हम तेरे को जानते ही नहीं, तू इतने हैवी टॉपिक्स उठा रहा है। तो वो उल्टा हो जाता है कई बार। तो मेरे को ऐसा लगता है कि अपने आप को बताना, अब चाहे आप एंजाइटी से गुजर रहे हो, चाहे आप डिप्रेशन से गुजर रहे हो, जो भी कुछ है, आपने आप बचपन में बुली हुए हो, आप सब बताओ। मैं ये नहीं कह रहा कि जो टॉपिक चल रहे हैं वो बताओ, आपके साथ जो जो हुआ है आप वो बता दो, तो जनता रिलेट भी कर जाएगी और वो तुम्हें समझेगी ना कि भाई तू किस तरह का इंसान। अगर मैं कह रहा हूँ मैं बुली हुआ हूँ तो जनता की हाँ ये बुली हुआ होगा,
राइट,
जनता समझेगी। मैं डिप्रेशन में गया हूँ, समझ जाएगी हाँ ये डिप्रेशन में गया होगा। तो मैं बात करूँ कि हर इंसान का डिप्रेशन अलग अलग होता है, मैंने डिप्रेशन में क्या फील किया, उसने क्या किया, सबका अलग हो सकता है।
राइट. पर्सनल लाइफ पे अगर आऊँ तो आप काफ़ी अपने पर्सनल पास्ट के रिलेशनशिप पे कई बार जोक्स करते हैं, ब्रेकअप्स पे, तो अभी क्या स्थिति चल रही है?
हाँ, मैं वही बता रहा हूँ कि मतलब जोक्स तो मतलब बाद में आते हैं, जब चीज़ें चल रही होती हैं तब तो सीरियस ही रहता आदमी, है ना।
राइट, हाँ हाँ, उस टाइम तो सीरियस रहता है।
तो ऐसा होता है कि रिलेशनशिप में उसके समझ भी नहीं आ रहा क्या है, अप्स एंड डाउन्स आ रहा है। तो जब आप उस सिचुएशन से निकल जाते हो, ब्रेकअप हो जाता है, एक आध साल के बाद जब आप मूव ऑन हो जाते हो, फिर आपको समझ में आती है कि कहाँ कहाँ बेवकूफ़ियाँ हुई थी। फिर आपको वहाँ पे मजाक उड़ाते हो आप उसका, आप उस पर हंसते हो, आप कॉमन हो जाते हो, तब आप उसका मजाक उड़ा सकते। अब उसी टाइम तो जोक नहीं आते ना उस सिचुएशन में रह के, तो वो पता भी नहीं चलने चाहिए सामने वाले को कि आपने लिखे हुए हैं। तो गए फिर आप तो उसको बोलो पागल है क्या, तेरे पे थोड़ी लिखूंगा मैं। <laughs> तो वो जब बिल्कुल अलगाव हो जाए आपका, बिल्कुल ख़त्म मामला, तब आप निकालो। और कई बार तो ऐसा भी होता है ना कि आपको किसी पर्टिकुलर इंसान से डर है कि नहीं यार ये जो है ऑफेंड हो जाएगी अगर इस पर जोक करा तो। आपकी पुरानी रिलेशनशिप थी, एक थी 2014 में, तो इसके जोक्स उसमें डाल दो ना
हाँ।
कि इसने जो हरकतें करी नहीं ये वो ये करती थी। <laughs> तो रिलेशनशिप की बात कर रहे हो आप, तो ये भी ऑफेंड नहीं हुई, जोक भी ले लिया आपने, वो भी कही आओ तो एक्स की बात कर रहा
लवली, ब्यूटीफुल। सो अभी फ्यूचर प्लान्स क्या हैं हसीब के?
है। मैं मतलब फिगर आउट ही कर रहा हूँ काफ़ी कि मेरे को क्या करना है। अभी तो मेरे को ऐसा लग रहा है कि काफ़ी ज़्यादा मैंने सीख रहा हूँ अभी, बहुत ज़्यादा हल्के में ले ली थी चीज़ों को अभी, तो उस बात के परिणाम भी आए। एक होता है कि मतलब आप कंपैरेटिवली देखो अगर सक्सेस का रेशियो कि एक इंसान बिल्कुल ही ये सोच रहा था कि भाई मेरे को अगर दस मिनट परफॉर्म करने के पाँच सौ रुपये भी मिल जाए तो बहुत बड़ी बात है, उसका ये था दो साल पहले। और उस इंसान के ड्रीम्स इतने थे कि मेरे को कॉमेडी से अगर सिर्फ पाँच हज़ार रुपये महीना भी कमा लूँ ना तो भी मैं कॉमेडी सर्वाइव कर लूँगा पूरे तीन महीने। उस इंसान को एक घंटे के एक लाख रुपये मिलने लग जाए एकदम से, तो वो तो बहुत ज़्यादा सेटिस्फाई हो गया ना।
राइट,
उसने तो सोचा ही नहीं था इतना। और जब वो इतना सेटिस्फाई हो गया तो सेटिस्फेक्शन जब आता है ना तो मतलब फिर आदमी थोड़ा सा आलसी होता है कि भाई जब मैं एक घंटे काम करके इतने कमा रहा हूँ तो मैं उनतीस दिन क्यों काम करूँ। और कॉमेडियन की लाइफ होती है कि भाई वो खाली ज़्यादा रहते हैं, सेल्फ डिसिप्लिन नहीं बनाओगे तो डिप्रेशन, एनजाइटी, पता नहीं कहाँ कहाँ पहुँच जाओगे, इनसिक्योरिटीज़ आएंगी काफ़ी ज़्यादा कि ये वो कर रहा है वो कर रहा है। तो आपको एक सेल्फ डिसिप्लिन मेंटेन करना पड़ेगा। मेरे साथ वो मैं वो नहीं कर पाया।
ओके,
हाँ मैं नहीं कर पाया तो उसके लॉन्ग टर्म इफेक्ट्स होते हैं, आपको अभी पता नहीं चलेगा, बाद में पता चलता है आपने क्या नुकसान हुआ है आपका। पैसे कमा रहा है आदमी, जोक्स पे लोगों को हंसी आ रही है, वो टूर कर रहा है, उसको लोग पहचानते हैं, तो इसमें काफ़ी ज़्यादा खुश हो गया था मैं, बहुत ज़्यादा। मेरे को वही वर्जन जो था मेरा चार साल जिसने कॉमेडी करी थी वीडियो निकालने के पहले, अगर मैं उसको दो साल और कंटिन्यू रखता तो ये जो फेम लेवल है ये और चौगुना हो सकता था। बट मैंने उसको बदल दिया, मैंने एक वो इंसान पैदा कर दिया जो एक लाख रुपए कमा रहा है, जिसको टेंशन नहीं है। अब उसको ये भी टेंशन नहीं है कि करियर कैसा चलेगा क्या चलेगा, अब वो चिल एकदम।
अब वो मेहनत नहीं कर रहा, अब वो मेहनत नहीं कर रहा।
मतलब comfortable life is enemy of great life जो कहते हैं।
वो हंसा दे रहा है दस हज़ार लोगों को भी, वो एक हज़ार लोगों को भी हंसा दे रहा है, उसके अंदर कॉन्फिडेंस है, लेकिन वो मेहनत नहीं कर रहा।
राइट।
वो जो उसको करनी चाहिए थी। अभी वो चीज़ फिगर आउट कर रहा हूँ कि भाई पहले तो मेहनत करनी है, लेवल वो अचीव करना है कि पैसों के बारे में ना सोचना पड़े। वही चीज़ है, जब आप पैसों के बारे में इतना कर लोगे, पैसों के बारे में नहीं सोचना पड़े, तो आप फिर आप वो चीज़ें निकालोगे जिन पर आप एक्चुअल में बात करना चाहते हो।
वो जो क्रिएटिव फ्रीडम है वो अनलॉक होती है।
फिर मेरे को उससे रिजल्ट की उम्मीद नहीं रहेगी। मैं करूँगा अपनी बुलिंग पे बातें, मेरे साथ क्या क्या हुआ है, मैं करूँगा अपने डिप्रेशन पे बातें, मैं अपनी रिलेशनशिप पे सब बातें करूँगा, जिस चीज़ में कंफर्टेबल हूँ।
राइट राइट राइट।
एडल्ट टॉपिक्स में ये होता है कि मैं खुद कंफर्टेबल नहीं हूँ बात करने में, तो मैं नहीं करता हूँ। ऐसा नहीं मेरे को जोक्स नहीं आते, मेरे को अनकंफर्टेबल लगता है बोलने में, तो मैं नहीं करता।
और अभी जो लेटेस्ट ट्रेंड आप देखते हैं कि पहले ज़्यादातर इंग्लिश में ही कॉमेडी की जाती थी, बट आजकल काफ़ी लोग हिंदी भी आ रही है, तो इसका क्या ट्रेंड आप देखते हैं, क्या फ्यूचर देखते हैं?
हिंदी का तो बहुत ही फ्यूचर है। मतलब देखो, इंसान को भले इंग्लिश आती है समझ में, लेकिन सुनने में तो हिंदी अच्छी लगती
<laughs> एक्चुअली
होगा। तो जो ऑडियंस होती है वो हो सकता है कूल बनने के चक्कर में कि ऐसे कॉमेडियन का टिकट ले ले जो फुल इंग्लिश बोलता है, लेकिन उनको भी पता है कि उनको भी मेहनत करनी पड़ रही है सुनने में, समझने में कि हाँ क्या बोला, जोक समझ में आया, क्योंकि तुमने टिकट ले लिया है, अब तुम कूल बनने के चक्कर में समझ रहे हो, तुमने समझ, लेकिन तुम्हें ना एक टेंशन रही पूरे शो के दौरान कि ये क्या बोल रहा है, अच्छा ऐसा, आपने भी दिमाग लगाया। जनता को चाहिए कि भाई मैंने पैसे दे दिए हैं, अब मुझे दिमाग नहीं लगाना। तो जो हिंदी बोलता है उसका ऑटोमेटिक इंसान को मज़ा आता है।
राइट,
आपको इंग्लिश आती हो, लेकिन मैंने देखा है कि हिंदी में ही ज़्यादा कंफर्टेबल होते हैं। मैं कुछ लोगों से बातचीत करता हूँ, कुछ लोग वैसे दोस्त भी हैं मुंबई से आते हैं, या कुछ लोग ऐसे फेलो कॉमेडियंस हैं, तो उन्होंने कोई चीज़ इंग्लिश में बोली तो मैं बोल देता हूँ, मैंने कहा आप ये चीज़ हिंदी में बोल सकते हो, तो वो बता देते हैं। मैंने कहा अच्छी तो बोलते हो, बोला करूँ मैं। तो कहते नहीं, मैंने कहा आपको हिंदी आती है, मुझे हिंदी आती है, हिंदी में बोलो, ज़बरदस्ती क्यों इसको इतना कॉम्प्लिकेटेड बनाना बातचीत को, क्या आप कुछ ऐसे वर्ड्स बोल दोगे जिसका मुझे समझ में नहीं आएगा।
सही बात।
और मैं तो बोल देता हूँ, मतलब मैं इस चीज़ में नहीं हिचकता हूँ, मैं साफ कह देता हूँ, मुझे आती समझ में इंग्लिश, लेकिन मैं जवाब नहीं दे पाता उल्टा, तो मैं सामने वाले को कह देता हूँ कि यार आप हिंदी में बोल दो, मेरे को इंग्लिश नहीं आती। तो हिंदी जो है एक आपकी मसल्स को स्ट्रेस नहीं देती सुनने में। हम और आप बात कर रहे हैं, अभी आप इंग्लिश में बोल रहे हो, मेरे को थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा, अच्छा अच्छा ये पूछना चाह रहा है, अच्छा ये बोल रहा है।
<laughs>
जहाँ दिमाग लगाओ तो ऑडियंस कहती है अरे यार मैं क्यों दिमाग लगाऊँ, मैं तो मज़े करने आया हूँ ना, मैं टेंशन लेने थोड़ी आया हूँ।
राइट राइट,
और जो बिल्कुल ही कंफर्टेबल है कि उनके लिए हिंदी जैसी ही इंग्लिश है तो उनके लिए बढ़िया है, लेकिन ऐसा लोग बहुत कम है इंडिया में।
उनके लिए बढ़िया है, कम है काफ़ी।
हाँ, और जो लोग इंग्लिश समझते भी हैं वो भी प्रेफर करते हैं कि हिंदी में बोलो यार।
मोस्टली आपका कंटेंट कहाँ से इंस्पायर होता है? कई लोग कहते हैं कि हम आसपास को ऑब्जर्व करते हैं, आसपास की चीज़ों को, वहाँ से।
आता है?
मेरा तो मिडिल क्लास से ही रहता है, मतलब जो भी हमारे साथ हुआ है आज तक। अब सबसे पहले तो ये रहता है कि आपके आसपास क्या क्या हो रहा है। लोग जॉब करते हैं तो अपने ऑफिस के जोक्स करते हैं, तो मैं तो खाली था, मैं तो जॉब कर ही नहीं रहा था, तो वाले जोक्स तो है नहीं। अब खाली था तो घर वाले काम करवाते थे, तो वो जोक है मेरे पास कि घर वालों ने दुकान से सामान लेने भेजा मेरे को। अब सामान लेने भेजा है तो वहाँ पे मैं सामान ले रहा हूँ, तो मैंने देखा ये पार्ले जी मैं ही लेके आ रहा हूँ ना दस सालों से, तो तो पार्ले जी तो मैं ही ला रहा हूँ। अब जब पहले मैं लाता था तो इतना बड़ा आता था, फिर इतना होने लगा, इतना होने लगा, तो मैं तो देख रहा हूँ ना उसमें चेंज। जब घर में आता तो घर वाले भी देखते हैं, तो मैंने वही कर दिया। मैंने कहा घर वाले हमारे सबसे इंपॉर्टेंट डिस्कशन यही है कि पार्ले जी में पहले सोलह बिस्कुट आते थे, आजकल बारह आ रहा है। <laughs> तो ये मेरा था कि भाई वहाँ से इंस्पायर्ड था। दूसरी चीज़ ये थी कि सबको लेने भी मुझे जाना है, अगर दीदी मान के चलो राजस्थान में है तो अब कौन खाली है, कौन जाएगा, तो मैं जा रहा हूँ। तो ट्रेनों में भी मैं घूमा। अब कहीं एक दूसरे शहर से सामान लेके आना है तो भी मैं गया हूँ। तो मैंने काम बहुत किया लोगों का। और घर में मैं ही रहता था ज़्यादातर, तो रिश्तेदारों के फ़ोन भी मेरे पास ही आ रहा है कि मम्मी से बात करा दो। तो अब मैं उसमें भी जोक बना रहा हूँ कि यार एक रिश्तेदार ऐसा होता है जो इतना मनहूस होता है कि वो फ़ोन इसलिए ही करता है कि किसी की मौत की खबर देनी है। <laughs> मतलब इसका फ़ोन आया मतलब कोई गया। तो मैंने उस पर बनाया, मैंने कहा यार ये इसने तीन बजे रात को कॉल कर दिया, पहले तो मैंने अपने घर के गिने। तो <laughs> अब मैं घर के अंदर से जोक निकालूंगा ना यार, तो वो मेरा काफ़ी चला क्योंकि मैं घर के अंदर के जोक है मेरे ज़्यादा कि मैं, मैंने वही बोला, मैं इतना खाली था, मैंने कहा मैं इतना खाली हूँ, टीवी पर अजय देवगन बोलता तो मैं बोल देता हूँ बोले सुबह के।
राइट राइट right right right.
तो मैंने पहले तो वो निकाला, फिर मैं घूमा, या फिर मैं गया पुरानी लाइफ में कि अब रिलेशनशिप पे आते हैं, फिर स्कूल पे जाएंगे पीछे, फिर कॉलेज में जाएंगे। तो फिर मैं गया जब मेरे को थोड़ा सा फेम वगैरह मिला, सोचने के लिए टाइम मिला और थोड़ा एक सहूलियत मिली कि पैसे आ चुके हैं, अब थोड़ा सा आर्ट पे काम किया जा सकता है। तो इस तरह से
तो काफ़ी सारी अमेजिंग बातें जानने मिली हसीब। जितना आप कॉमेडी करते हैं उतना ही आपकी समझ भी है गहरी, and I am sure that जो आप अचीव करना चाह रहे हैं डेफिनेटली अचीव करेंगे। और अभी करंट अगर सिनारियो देखें तो हु इज़ योर इंस्पिरेशन, कौन आपको सबसे ज़्यादा इंस्पायरिंग करता है जिसके जैसा करियर पाथ आप चाहेंगे?
मेरे को वीरदास का बड़ा सही लगता है, मतलब देख के कि भाई वो इंसान जो है इंडिया में तो कर ही रहा है कॉमेडी और बाहर भी प्रॉपर फैन फॉलोइंग है।
एमी अवार्ड्स जीता ना अभी,
हाँ वो भी जीता है उन्होंने। तो यार ऐसा लगता है कि एक बहुत बड़ी भीड़ है जो एक अलग गोल अचीव कर रही है और एक इंसान जो है वो अलग ही चीज़ें कर रहा है जो इस भीड़ से बहुत अलग है। तो वो मेरे को काफ़ी अच्छा लगता है। मेरे को ऐसा लगता है कि मेरे को करनी है ना, मतलब बाहर के लोगों के लिए भी कॉमेडी, लोग ही है ना वहाँ पे भी।
ये
तो कभी कभी ऐसा लगता है कि इंग्लिश सीख के या कभी जाके वहाँ के लोगों के लिए इंग्लिश करें, क्योंकि उनके लिए वो हिंदी जैसी है।
राइट यस यस
तो वो काफ़ी अच्छा लगता है। और अपने बस्सी भी आए, बस्सी भी आए, ये मूवी करी है उन्होंने, और हाँ अभी अनु अनुभव सिंह बस्सी, उनसे काफ़ी इंस्पायर होता हूँ कि यार कॉमेडी भी बड़ी प्यारी लगती है, मैंने उनके शोज़ काफ़ी बार देखे हुए हैं और मूवी भी कर ली उन्होंने, तो उसमें भी काफ़ी प्यारा रोल किया उन्होंने।
अभिनव अभिनव है ना अभिनव बस्सी अनुभव अनुभव बस्सी यस एक्चुअली
और एक अपने ज़ाकिर खान है, ज़ाकिर खान का ऐसा लगता है कि वो ना वो इंसान का थ्री सिक्सटी डिग्री और आए।
अलग इमोशन क्रिएटिविटी डेप्थ सिर्फ कॉमेडियन नहीं है he is
हाँ, सिर्फ कॉमेडी ले लो, पोइट्री ले लो, Podcast में वो जो बातें आ रही हैं सीरियस, वो जो एक जीवन से रिलेटेड बातचीत होती है वो है। एक कॉमेडी फर्जी मुशायरा करके आया था उन्होंने, वो भी किया है, अभी केबीसी पे भी आ गए वो। तो एक ना थ्री सिक्सटी डिग्री बिल्कुल छाया हुआ आदमी है।
रॉबर्ट हॉल लंदन में परफॉर्म किया।
और हाँ, अभी लंदन में भी उन्होंने वो भर दिया, फुल कर दिया। तो ये हमारे मतलब आइडल है। और मतलब एक होता है ना कि अगर ये नहीं होते तो हो सकता है हमारी सोच सिर्फ एक हज़ार टिकट बेचने तक ही जाती, लेकिन इन्होंने ये कर दिया तो हमारी सोच का दायरा बढ़ गया कि यहाँ नहीं रुकना है, वहाँ तक वहाँ तक जाने की सोचना है, क्योंकि यही कर पा रहे हैं और यही करेंगे, एकदम से कोई अभी नहीं कर पाएगा, यही लोगों को करना है।
लवली राइट
तो ये लोगों को देख के काफ़ी सीखने मिलता है कि
beautiful. So now we will move to rapid fire. So let's go. So now we are having rapid fire round with Haseeb. So ready?
जी।
अगर आपको एक दिन के लिए किसी सेलिब्रिटी की लाइफ जीनी हो तो वो कौन होगा और क्यों?
और मैं अपनी लाइफ से ही खुश हूँ, मैं भी मतलब वही चीज़ें फील कर रहा हूँ।
<laughs>
हाँ, मतलब यही यही चाहिए जो खुद जी रहा हूँ मैं।
आपका सबसे फनी फैन एनकाउंटर क्या था?
फ़नी इंसिडेंट देखा जाए तो कई बार ऐसा होता है कि मैं बाइक पे घूम रहा हूँ किसी के साथ या खुद ही बाइक चला रहा हूँ, तो किसी ने मेरे को देख लिया तो वो मेरे पीछे पीछे घर तक आ गया।
हाँ। अच्छा।
मेरे को पता नहीं था, मैं घर पे गया हूँ, पीछे उसकी बाइक रुकी। मैंने कहा भाई आप कौन हो? कहना सर मैंने आपको वहाँ देखा था दस किलोमीटर पहले, और मैंने कहा आपका घर देखा, मैं, मैं आपको टोका नहीं, मैंने कहा रास्ते में रोड पे कहाँ फ़ोटो लेंगे, इसलिए मैं आपके यहाँ तक आया, अब मेरे को फ़ोटो मिल सकता है। तो ये काफ़ी फ़नी हुआ था कि मैंने कहा यार तू दस किलोमीटर से पीछे कर रहा है मेरे।
लवली। कभी स्टेज पे ऐसा मोमेंट आया है जहाँ आपको अपने ही जोक पर बहुत ज़्यादा हंसी आ गई हो?
होता जाता है कई बार, बहुत सच निकल जाता है जब आपके मुंह से, तो बहुत हंसी आती
कॉमेडी के अलावा आपका सीक्रेट टैलेंट क्या है?
है। मैं जगलिंग कर लेता हूँ।
आपका all time favourite comedy movie कौन सी है?
हेरा फेरी।
अगर standup comedy ना होती तो आप किस प्रोफेशन को चूज़ करते हैं?
अभी तो वो चूज़ नहीं कर सकते हैं, क्रिकेटर बनने का सोचा था तो तो उसके लिए तो बाद में पता चला बहुत पहले से शुरू करना पड़ता है।
अच्छा। एक दिन के लिए प्राइम मिनिस्टर बनने का मौका मिले तो क्या करेंगे?
एक दिन में आप जो भी डिसीजन लोगे वो अगले दिन आके बदल ही देगा, क्योंकि नायक देखी हमने,
हाँ। <laughs>
है ना।
तो चिल करूँगा मैं तो। जो भी आराम की फैसिलिटीज़ ली जा सकती हैं मैं चौबीस घंटे वो लूँगा, पूरी लाइफ जीऊँगा। काम फिर अगले दिन से करेगा जो था एक्चुअल में।
जोक्स टेस्ट करने के लिए आप फ्रेंड्स पे टेस्ट करते हो, फैमिली पे टेस्ट करते हो, कैसे टेस्ट करते हो कि वर्क करेगा?
मैं ऐसे लोगों पे टेस्ट करता हूँ जिनको पता नहीं लग पाता है कि मैं जोक टेस्ट कर रहा हूँ।
अच्छा।
हाँ, अगर मैं फ्रेंड्स पे करूँगा तो वो पकड़ लेंगे, कॉमेडियन फेलो कॉमेडियंस पे करूँगा वो पकड़ लेंगे।
हाँ।
मैं ऐसे लोगों पे करता हूँ जिसको कोई आइडिया नहीं है। तो मेरा जैसे मैं कभी गाँव गया, वहाँ पे दस दस बारह बारह साल के लड़के हैं, मैं उनके साथ घूमता हूँ। मैं बच्चों के साथ बहुत घूमता हूँ, मतलब मेरे से आधी उम्र के बच्चों के साथ मैं खूब चिल करता हूँ। अब उनके साथ घूम रहा हूँ, उनको ऐसे फनी फनी स्टूपिड सी बातें बता रहा हूँ, बहुत हंस रहा है वो पागलों की तरह।
<laughs>
ऐसी दो चार बच्चे और पकड़ लिए, उनको सुना, चार एक बार करा, फिर जाके वो जनता के बीच में सुना दिया, तो वो बड़ा सही रिस्पॉन्स आता है।
कॉमेडियन बनना एक नेचुरल टैलेंट है या हार्ड प्रैक्टिस?
दोनों।
कॉमेडी मूवी देखना या कॉमेडी बुक पढ़ना?
कॉमेडी मूवी देखना होगा।
अगर आप एक मैजिकल पावर चूज़ कर सकते हैं जो सिर्फ लोगों को हंसाने के लिए हो तो वो क्या होगी?
मतलब यही है कि ऐसा कुछ कर दोगे भाई, वो आप कुछ भी बोलो हंसे हो।
<laughs> और फाइनली एक लास्ट लेसन जो ऑडियंस को, स्पेशली वो यंग बच्चे जो मे बी इसी डायरेक्शन में करियर बनाना चाहते हैं, उन लोगों के लिए कुछ लेसन आप दे सकते
यार मतलब मेरा कहने का यही है कि इसको करने के लिए कुछ भी छोड़ो मत। ये एक ऐसा आर्ट फॉर्म है जो किसी और चीज़ के साथ भी हो सकता है। आप जॉब कर रहे हो तो भी आप फुल टाइम कॉमेडियन रह सकते हो। अनटिल अनलेस आपको बिल्कुल सांस लेने तक का टाइम नहीं मिल रहा है कि भाई बिल्कुल चौबीस घंटे शेड्यूल बना ही हुआ है कि सोने का आठ घंटे और उसके बीच में जो सोलह घंटे बच रहे हैं उसमें बहुत सारे काम है कि दिन की तीन तीन मीटिंग है या शोज़ हैं। जब तक आप परेशान मत नहीं हो जाओ या बिल्कुल ही मतलब बहुत ज़्यादा काम नहीं हो तब तक फुल टाइम पे मत आओ। बाकी तो ये ऐसा है कि मतलब आप आठ घंटा जॉब करो, शाम को कॉमेडी करो। और मैंने भी ऐसे ही करा शुरू में, और मैंने खाली रह के भी करके देखा है कि भाई जब पूरा टाइम है मेरे पास, चौबीसों घंटे मेरे पास, आ, मैं अपना डे प्लान कर सकता हूँ, तो उल्टा मेरे लिए दिक्कत ही हुई है। तो कुछ छोड़ो मत। कुछ लोग ज़्यादा ही मोटिवेट हो जाते हैं कि एक शो अच्छा चलेगा उन्होंने अब तो रेजिग्नेशन टाइप कर रहे हैं बिल्कुल वो अगले दिन से, तो वो करने की ज़रूरत नहीं है। और ऑफिस जाते रहो या जहाँ पे भी जा रहे हो, जहाँ जाओगे वहीं से जोक्स लेके आओगे, खाली बैठने में जोक नहीं आते।
हैं। और लास्ट एंड करने से पहले कोई एक ऐसा जोक जो आपने अभी तक किसी को सुनाया नहीं है?
रैपिडो पे है मेरा एक जोक, या दिल्ली में मैं जहाँ रहता हूँ। तो हुआ क्या था कि आप किसी नए शहर में आते हो ना, तो पहला जो इम्प्रेशन होता है वो डिसाइड करता है कि आप शहर के लोगों के बारे में क्या सोचते हैं। ठीक है, तो मेरा इम्प्रेशन ख़राब रहा था क्योंकि ब्रोकर ने मेरे को बहुत पागल बनाया।
अच्छा।
हाँ, उसने मेरे को बताया कि भाई मैं आपको प्राइम लोकेशन पर घर दिलाऊंगा, आपको वो पहचान गया था कि आपको प्राइम लोकेशन पर घर दिलाऊंगा, आप तो अच्छी जगह रहोगे। अब मेरे को तो नहीं मालूम ना शहर के बारे में।
उनने मेरे को कापसहेड़ा करके जगह वहाँ दिलवा दिया। बाद में मुझे पता चला कि वो प्राइम लोकेशन नहीं, क्राइम लोकेशन है। हाँ, तो अब मेरा वो उसमें था कि यार मैं छः महीने रह चुका हूँ वहाँ पे, तो संगति भी तो होती है एक। अब छः महीने उस जगह पर रह लिया ना मैं, तो मेरे अंदर वहाँ के फीचर्स आ रहे हैं थोड़े थोड़े।
हाँ।
तो मैं रैपिडो पे पीछे बैठ के जा रहा हूँ, अंधेरा आया, सुनसान सड़क, मेरे मन में एक थॉट आया कि इसे लूट लूँगा। एंड मैं खुद को थप्पड़ मार रहा हूँ, क्या सोच रहा हूँ मैं, मेरे को ना, मेरे को हमदर्दी बहुत हो जाती है लोगों से कोई भी परेशानी में। तो मैं रैपिडो पे पीछे बैठ के जा रहा हूँ और वो बंदा परेशान हो गया, नए नए ज्वाइन हुआ था, कहने लगा यार इतनी जाम में कभी गाड़ी नहीं चलाई मैंने, मैं पसीना आ रहा है उसके। तो मैं कह रहा हूँ इतना क्यों परेशान हो रहा है, एक काम कर तू पीछे आ जा। तो मैं लेके गया उसको डेस्टिनेशन तक।
अच्छा।
हाँ, फिर वहाँ पे उतर के कह रहा सर फाइव स्टार देना। मैं कह रहा हूँ किसको देना, और नहीं दी तो मैंने ख़राब चलाई। तो ये।